मुख्य मंट्रियों की आदितिनात ने समस्त प्रदीश वासियों को शार्दिय नौरात्र की पावन नौमी एवं विजय दस्मी दिशेहरा की शुपकामनाई देती वे अपील की है कि परवित्योहारों पर सुक्षिता, सुरक्षा और सद्भावना को सर्वोच शुपरात मिक मीडिया से बातचीत में सीयम योगी ने कहा कि सनातन हिंदू धर्मे में वर्स में दो बार नौरात्र वासंतिक और शार्दिय के पावन पर उपर समस्त सनातन धर्मावलंबी मात्र शक्ती के प्रति सम्मान की सर्वोच भावना के साथ पूरी प्रति बद्धिता से जोड़ते हैं नौमीतिती पर कन्या पूजन की सनातनी परंपरा मात्र शक्ती की महत्ता को रेखांकित करती है यह केवल धार में एक आध्यात्मिक आयोजन नहीं है बलकि भौतिक जीवन में भी इसकी महत्ता इवं प्रसांगिकता है मुख्यमंडरी योगी आधितिनात ने कहा कि वासंतिक नौरात्र की नौमी तिथी मरियादा पुरुशुत्तम भगवान शुरी राम के पावन जन्म से जुड़ी है तो शार्दिय नौरात्र में नौमी के बाद दश्मी कीती थी शुरी राम के विजयोसों से यह पर्व हमें अहिरनेस स्मरन कराता है कि सत्य धर्म और नयाय के पत पर चलने वालों की सदे विजय होती है असत्य अधर्म और अन्याय कभी शास्वत नहीं हो सकता सियम योगी ने कहा कि पूर्व में दो वर्ष तक कोरोना के चलते आयोजन पर कुछ पाबन दिया रही लेकिन मा भगवती की कृपा से कोई विग्न नहीं आया अब सदी की सबसे बड़ी महामारी काफी हद तक नियंतरन में है और परविधूम धाम से सामाविक्ता के साथ मनाया जा रहा है सियम योगी ने कहा कि दुरगाप, पूजा एवं विजय दस्मी के आयोजन में प्रशासन की तरफ से सुरुक्षा वा अन्यमानकों का पूरा ध्यान रखा जा रहा है आयोजनों से जुड़े लोगों को भी इसमें अपनी भागीदारी वा जिमेदारी निभानी होगी पूजा के समीतियों के आयोजक वं मंदिरों के प्रबंदक सुक्षिता अगनी सुरुक्षा समीत सभी प्रकार के सुरुक्षा मानकों का पालन सुनिश्चित करते वे सुक्षिता का भी ध्यान रखे प्रशासन के साथ मिलकर या सुनेश्चित करें कि कहीं भी कोई आववस्था भगदर की इसती ना हो किसी की भी आस्था के साथ खिलवार ना हो परवका उत्सा उमंग कम ना हो लोग जीवन में खुशाली वा उमंग कायम होने पर ही सभी लोग विकास से जुड़कर समाज प्रदेश वा देश हित में अपना योगदान दे पाएंगे इस संबन में गुरगपूर्णी उससे बात करते हुए मुख्य बंजरी योगी आदितिनात ने कहा सार्दिय नोरात्री प्याज नौमी तिथी है देवी सुरूपा नौकन्याओं का पूजन का कारिक्रम अभी संपन्न हुआ है सनातन हिंदु धर्म की परंप्रा में पर्व और त्यवहरों के महत्तो को वेखांगित करने वाला यह आयोजन मात्रि सक्ति के सम्मान से जुड़ा वहाप बहुत महत्तुकून प्रस्न है और स्वाभाई ग्रुप से सनातन हिंदु धर्म की परंप्रा में इसे सर्वोच्य महत्त्वा दी गई है इसे लिए वर्स में दो बार बासंती नौरात्र और सारदिय नौरात्री की रूप में सभी सनातन हिंदु धर्मावलं भी मात्रि सक्ति के परती सर्वोच्य सम्मान बेक्त करने के लिए इन आईजनों के साथ जुड़ता है मैं पुरे प्रदेश वास्यों को सारदिय नौरात्री की इस पावन नौमी तिथि पर अपनी मंगल में सुपकामनाएं देता हूँ आज देवी सुरुपा कन्या पूजन का कारेक्रम अभी संपन हुआ है मेरा स्वभाग्य है कि मुझे इस कारेक्रम को यहाँ पर संपन करने का उसर प्राप्त हुआ है यह मात्री सक्ति के प्रति सम्मान का व्यक्त करने का सनातन हिंदु धर्मक की परंपरा का एक महत्तुपून आयुजन है और सनातन काल से ही सभी धर्मावलंबी अपनी इस प्रतिपता के साथ जुड़कर की वर्स में इस आयुजन के साथ जुड़ते हैं इन कारेक्रमों को सफन बनाने में अपना योगतान देते हैं दुर्गा पूजा के पंडाल भी जगे जगे लगते हैं लोग परिपरिवार के साथ इस अनुष्थान के साथ जुड़ते हैं और अभी विगत नौ दिनों से पूजन का जो कारेक्रम दुर्गा सबसती के पार्ट के साथ ही प्रारम हुए थे आज कुमारी कन्याओं की पूजन के साथ जगजनी मा भगवती दुर्गा स्वरूपा कुमारी कन्याओं की पूजन का एक कारेक्रम इसके साथ ही अभी संपन्नों हुआ है स्वाभाई गुरूप से हम सब के सामने इसको क्यों लेक धार्मिक और आध्यात्मिक आयुजन तक सेमितना रख करके एक भौतिक जगत में भी हम मात्री सक्ति के प्रतिए सर्वोच्य सम्मान का भाव बेक्त कर सकें यहां अत्यन्त महत्वकून है और यह आज के दिन पर प्रासंगिक भी है और इस लिए इस प्रम्परा को बारतिय मनिसा ने वर्स में बार पासंतिय नौरात्री के रूप में और सार्दिय नौरात्री के रूप में महत्वादी है अपराहन में विज्या दस्मी का फूने परू भी प्रारंब होगा मोर्त प्रारंब होगा उसके साथी विज्या दस्मी के कारिक्रम भी प्रारंब हो जाएंगे शाभाई ग्रूप से वासंतिय नौरात्री की नौमी तिथि को मर्यादा पुशुत्म भगवान सीराम के पावन जन्म दिन के रूप में सभी धर्मावलंबी मनाता है तो सारदिय नौरात्री की नौ दिन की जगजन्नी मा भगवती के नुष्ठान के उपरांद दस्मी की तिथी विजया दस्मी की रूप में धर्म पर सत्य पर और न्याय पर चलने वालों की सदे विजय होती है अधर्म असत्य और अन्याय कभी भी सास्वत नहीं हो सकता कभी भी अन्तिम विजय प्राप्त नहीं कर सकता और इसलिए धर्म सत्य और न्याय की विजय का परतिक विजया दस्मी कायुजन भी आज अपराहन से प्रारंब हो जाएगा और कल तक इसका मुर्थ होगा मैं इस आउसर पर प्रदेश वास्यों को सारदिय नौरात्री के साथ ही विजया दस्मी की भी हिर्दै से बधाई देता हो अपनी शुख कामना ही देता हो मेरे अपील होगी प्रदेश वास्यों से कि परव और त्यभार बिगध धाई वर्ष से करोना जैसी महमारी के बाद उन्हें सामविक रूप से इस आयुजन के साथ जुड़ने का उसर प्राप्त हो रहा है इद्दे पे जगजनिमा भगवती की बड़ी किरपा थी कि दोनों बार परव और त्यभार में किसी भी प्रकार की बिग्न बाधान नहीं थी आयुजन थोड़ा बहुत करोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए संपन हुए थे इस बार इस सदीक की सबसे बड़ी महमारी से काफी हद तक उसे नियंतित क्या जा चुका है और पूजा पंडालों में मंदिरों में काफी भीड़ भाड़ है मेरी सबसे पील होगे की सुच्छता को सुरक्सा को और सदभावना को सरोच प्रात्मिक्ता दे करके अगर हम इस परव और तेवार को उत्सार उमंग के साथ आयुजित करते हैं तो इसका जो प्रभाव है कई गुना बढ़ जाता है और हम लोग इस आयुजिन को उसी प्रपेक्स में रखें जहां पर पूजा पंडाल हो या देव मंदिर हो उसके आसपास के छेतर में प्रसासन सुच्छता के कारिक्तरम को प्रात्मिक्ता देई रहा है प्रसासन के साथ ही हम लोग वहाँ पर स्वयम भी आयुजग या मंदिर प्रबंदन भी सुच्छता का ध्यान रखें सुरक्सा के मानुकों को पूरा रखें कोई विला प्रवाही न हो अगनी सुरक्सा का हो या फिर किसी भी प्रकार के अन्य सुरक्सा के उन सभी मानुकों को जो अपेक्सा प्रसासन की है और कोई भी ऐसा कारे न हो जिससे भगदर किस्तिती पैदा हो क्योंकि लोग बड़ी सरधा के साथ इस आयुजण के साथ आते हैं फुट्सार उमंग के साथ आते हैं आस्ता के साथ खिलवार न हो किसी भी प्रकार की कोई अविवस्ता भैल करके किसी का उत्सा और उमंग कुंद न हो या भी आई जोकों की जिम्मेदारी बनती है प्रवंदन की जिम्मेदारी बनती है मेरी पुरे प्रदेश वासियों से पील होगी कि वहाँ जहां जहां भी आयुच जग्ण हैं, वो सभी प्रसासन का इस समद में सहयोग करेंगे, कि उत्सा और उमंग का पर्व, धर्म, सत्य और नयाई की बिजय का ये पर्व, अनिएक लोगों के जीवन में, प्रदेश-वासियों के जीवन में, खुसाहली का उत्सा का और उमंग का कारण बनेगा और लोगों की आस्ता परवल होगी तो वे एक सकारत्मुक सोच के साथ बिकास और निर्माण के इस कारिकरम के साथ जोड़ करके अपना योगतान दे पाएंगे मैं एक बार फिर से आज सार्दिय नौरात्री की नौ मीति थी पर और विजया दस्मी की पावन परवकी भी बधाई और सुपकामनाई परिप्रदेश वास्यों को देता हूँ